और चलो सब लोग आ जाओ। और आज बहुत दिन के बाद कुछ क्यू एन ए होगा, मतलब आप आ, मुझे क्वेश्चंस करोगे और मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और बेहतर होगा कि आप लोग art के रिलेटेड, मतलब painting के रिलेटेड आप मुझे क्वेश्चंस करिए और उसका आंसर मैं आप लोगों को दूंगा, ठीक है। तो मुझे लगता है कि लाइव थोड़ा पहले से स्टार्ट होगा क्योंकि बहुत लोग वेट कर रहे थे। ओके, तो जल्दी से आ जाओ और कमेंट्स करो। आ, मैं अभी इधर काम ही कर रहा था और एक painting बना रहा था, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि आज तो संडे है, इसीलिए चलिए आज थोड़ा लाइव करते हैं, क्योंकि बहुत दिन से लाइव नहीं कर रहा। और मेरी आवाज़ ठीक ठाक आ रही है कि नहीं, ये आप प्लीज़ कोई एक कंफर्म कीजिए मुझे कि मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं, क्योंकि मेरा जो ये माइक है ये थोड़ा ख़राब हो गया था, पता नहीं आवाज़ आ रही है कि नहीं। Deepak Kumar Pal hi hello, Chaitanyan Patli hi hello. अच्छा अच्छा, आवाज़ आ रही है। Anshi Samanya okay okay, thank you thank you. अच्छा, बहुत लोग आ गए हैं। Easy paint with Anushka, अच्छा अच्छा, मेरे जैसा नाम रखा है आपने। ओके, हेलो हेलो, ठीक है। अगर किसी को कुछ पूछना है ना तो आप मुझे बताइए। आज बहुत दिन के बाद फिर से लाइव आया हूँ। अच्छा, आप लोग जो बंगाली में क्वेश्चंस पूछेंगे, बंगाली या किसी अदर लैंग्वेज में, मुझे तो सिर्फ बंगाली हिंदी दोनों ही आती है, तो मैं हिंदी में आंसर दूंगा, क्योंकि जो मैं आंसर यहाँ पर करूँगा, क्योंकि सभी लोग तो आंसर को सुनेंगे, इसीलिए अगर मैं बंगाली में आंसर दूंगा ना तो जो लोग हिंदी समझते बंगाली नहीं समझते उनको समझ में नहीं आएगा, तो इसीलिए मैं हिंदी में ही आंसर दूंगा, ठीक है। रवि समय बोल रहा है कि भाई आप कहाँ से हैं? मैं वेस्ट बंगाल से हूँ। वेस्ट बंगाल में एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, नदिया डिस्ट्रिक्ट, वहाँ से मैं हूँ। Okay, Sanjay Pal, can you say my name Tania in live? Okay Tania, okay, big fan from Nepal, thank you thank you Vishal. Okay, what is your favourite thing in art? अच्छा, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि art के अंदर सबसे अच्छा चीज़ क्या है जो मुझे अच्छा लगता है। I think ये सिर्फ मेरी ही नहीं, सबका ही, जो जो लोग आर्टिस्ट है, जो art पसंद करते हैं, उनका सबसे अच्छा होता है कि जब आप कोई art बना रहे हो ना, तो बस आप art के अंदर खो गए हो। मतलब मुझे ऐसा कभी-कभी होता है जब मैं कोई art बनाता हूँ और वो art के अंदर खो जाता हूँ, तब मुझे नहाने का, खाने का, सोने का कुछ भी ध्यान नहीं रहता, बस मैं art करते जाता हूँ, ठीक है। बाहर से माँ बोलती है खाना खा ले, नहा ले, मतलब मुझे कुछ भी याद नहीं रहता। उस टाइम मुझे बहुत ही मज़ा आता है, ठीक है। इनफैक्ट एक कहानी भी है, एक कहानी नहीं है, सच भी है। मेरे को ऐसा लगता है कि जब कोई आर्टिस्ट या फिर कोई ऐसा क्रिएटर जिसको बोलते हैं, वो कुछ क्रिएट कर रहा है ना, जब वो क्रिएट करने में मतलब बिल्कुल भी अपने आप को झोंक देता है, तो उस टाइम मौत उनको छू नहीं सकता। मतलब ऐसा बोला जाता है कि जब कोई आर्टिस्ट कोई art बना रहा है ना, उस टाइम पे जब तक वो art बना रहा है उस टाइम वहाँ तक उसको मौत उसको छू नहीं सकता, वो ख़त्म होगा तभी वो मौत छुएगा। तो ऐसा कोई कहानी है, लेकिन मेरे को लगता है कि सच भी है। अच्छा, नवीन आलम, आप क्या बांग्ला जानती हो? यस, मैं बंगाली हूँ और मेरा जो मदर टंग है वो बंगाली में ही है। कैप्टन आर्मी वाईटी, आपका मैं हर painting देखता हूँ। Love from Bihar, thank you. Love from West Bengal, आपको भी। Love from Bangladesh, thank you, thank you. Love from India. What is your journey, Sanjay Pal पूछ रहा है कि व्हाट इज़ योर जर्नी। तो गाइस, मैंने इससे भी पहले मेरा जर्नी के बारे में एक वीडियो बनाया हुआ है, जो मेरा हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स स्पेशल मैंने एक वीडियो डाला था। वहाँ पर मैंने मेरा जो जर्नी है वहाँ के उस जर्नी के बारे में पूरा वीडियो मैंने एक बना है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, अच्छा वीडियो है। वो वीडियो बनाने में मेरे को बहुत मेहनत लगा था। Okay, I am from Cambodia, thank you, thank you. Main sport live, okay okay. भाई मुझे बीएफए करना है, हेल्प मी। अब इसके बारे में तो मैं आपको हेल्प नहीं कर सकता कि मैं खुद ही कोई कहीं से भी एजुकेशन नहीं लिया। मैं जो सीखा हूँ painting, art या फिर जो भी स्कल्पचरिंग, वो मैं खुद से ही सीखा हूँ। एक्चुअली खुद से नहीं, यूट्यूब देख कर सीखा हूँ। यूट्यूब में painting देता था पहले, स्कल्पचरिंग देता था, तो वो देख कर वो उसको मैंने प्रैक्टिस करता था और उसके बाद ही धीरे धीरे समझ गया, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप बीएफए करना चाहते हैं तो इसका जो प्रोसेस है वो मुझे पता नहीं है, क्योंकि मैं खुद ही कोई art कॉलेज में या फिर art स्कूल में नहीं गया। ओके, পার্থ রয় বাংলায় কথাই বলেন দাদা। বাংলায় কথা বললে আর সব লোক বুঝবে না, যারা বাংলা বোঝে না, সেজন্য হিন্দি বলছি, কারণ बंगाली लोग हिंदी भी समझती है ज़्यादातर। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारा क्वेश्चंस आ रही है, सभी का क्वेश्चंस मैं नहीं ले पा रहा क्योंकि मतलब बहुत ही जल्दी जल्दी बहुत कमेंट्स आ रही है, लेकिन जो अच्छा अच्छा क्वेश्चंस है ना उनको मैं पिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए कोई कोई गुस्सा मत हो, ये <laughs> मतलब बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आ रही है। अच्छा, यहाँ पर विशाल पूछ रहा है, सर आपने बहुत अच्छा painting बनाते हो, बट नेपाली ही नेपाली ही painting वाटर कलर में सिखाइए ना प्लीज़। अच्छा, वाटर कलर में मुझे सिर्फ पोर्ट्रेट ही आती है अभी तक। अभी तक मुझे वाटर कलर में लैंडस्केप ने सीखा नहीं, तो जो सीखा नहीं वो मैं कैसे बताऊंगा। मैं लैंडस्केप जो है एक्रेलिक पेंट से करता करता हूँ, ठीक है। तो इसीलिए आप अगर acrylic paint सीखना चाहते हैं तो वो मैं सिखा सकता हूँ। देखिए, painting में ना एक आर्टिस्ट सब कुछ नहीं जान सकता, मतलब कोई वाटर कलर में स्पेशलिस्ट होता है, तो कोई एक्रेलिक में, तो कोई OIL PAINT में, तो कोई ऑयल पेस्टल में, ठीक है। तो इसीलिए मुझे सबसे अच्छा आता है acrylic paint, एक्रेलिक और ऑयल थोड़ा थोड़ा आता है, और वाटर में मैं सिर्फ पोर्ट्रेट ही बना पाता हूँ, वो भी अच्छा नहीं है। फिर भी मैं अभी भी सीख रहा हूँ, मैं सबको यही बोलता हूँ कि मैं अभी भी मैं लर्निंग स्टेज में हूँ, मैं अभी भी सीख रहा हूँ painting, स्कल्पचरिंग जो भी बोलता हूँ सीख रहा हूँ, क्योंकि मैंने अभी अ, कोई भी फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली है, इसीलिए सीखना तो अभी भी पड़ेगा। और मैं मैं ये भी जानता हूँ कि मेरा अभी भी बहुत सारा सीखना बाकी है, क्योंकि ये painting का जो फील्ड है ना, ये भी एक समुद्र के जैसा है। अभी तो मैं सिर्फ एक बूंद पानी जैसा मैंने उधर से लिया हुआ, अभी तो पूरा समंदर पड़ा है। ओके, आज जो आप पेंट किए हैं वो आपका बेटा था। अच्छा अच्छा, वो बेटा नहीं, मेरी बेटी थी। ओके, हाँ, मैंने आज एक painting painting का वीडियो अपलोड किया, हालांकि वो मैंने करीब वन वीक पहले पेंट किया था acrylic paint के। वो मेरा जो दूसरा चैनल है painting का, biswanath Paul, उस चैनल पर मैंने आज अपलोड किया। और वो जो painting मैंने अपलोड किया पोर्ट्रेट painting, वो मेरी बेटी का थी, श्रुति। तो जो लोग मेरे ब्लॉग चैनल देखता है उनको पता है कि वो painting कौन, मतलब किसका था। तो आप लोगों ने अभी तक मेरा ब्लॉग चैनल नहीं देखा है तो देख लीजिए, biswanath Paul ब्लॉग्स है उस चैनल का। चलो जल्दी से आप अगर कोई art के रिलेटेड क्वेश्चन है तो पूछो, मैं आंसर दूंगा।
आपने आपकी फर्स्ट painting कब निकाली? आपकी मतलब मेरी painting या फिर पोर्ट्रेट painting, मैं समझा नहीं कुछ। Sir are you married? Yes I am married. भाई मुझे इसी लाइन में जाना है, क्या करें? मतलब art की लाइन में आपको आना है। हाँ तो बस कुछ नहीं, आपको अभी आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा। पहले आप एक बार सीख लो अच्छे से art करना, उसके बाद आप देखोगे आपने आप ही बहुत सारा अपॉर्चुनिटी आपके पास आ जाएगा। तो मतलब आप ही कंफ्यूज हो जाएंगे कि आप कौन सा छोड़ना है कौन सा लेना है। जैसे कि अभी मेरे पास बहुत सारा कमीशन वर्क आती है painting में, स्कल्पचरिंग में, लेकिन मुझे कमीशन वर्क करना पसंद नहीं होता, इसीलिए मैं कमीशन वर्क ज़्यादा करता नहीं हूँ। क्योंकि कमीशन वर्क में जो क्लाइंट है उसको बहुत ही ज़्यादा मतलब वो एक painting मुझे देता है करने के लिए ना, वो तो पैसे देते हैं, तो पैसे जब देते हैं ना तो उसका जो डिमांड ही है वो अलग हो जाती है। आप अगर फ्री में कोई painting दोगे तो आपको बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बढ़िया, बहुत बढ़िया करेगा, लेकिन जब भी वो पैसे देगा ना तब उस painting के अंदर से वो मतलब क्या बोलते हैं, painting को अच्छे नहीं खाएगा। इसलिए मैं कमीशन वर्क पसंद नहीं करता हूँ। और चलिए देखते हैं फ्यूचर में कमीशन वर्क करेंगे कि नहीं। अब तक मैं कमीशन वर्क इसलिए नहीं करता क्योंकि जो कस्टमर है उसको मतलब सेटिस्फाइड करना बहुत ही मुश्किल होता है कमीशन वर्क में। जब वो पैसे देता है ना तब उसका बहुत सारा डिमांड बढ़ जाता है। ओके, এখানে সুকান্ত মিশ্রা দাদা আপনি যে ছবিগুলো আঁকেন তাতে যে রং দেন সেই রং মিক্সিংটা একটু বেশি দেখাবেন, যেমন সবুজ রং তৈরি করতে কী কী রং লাগে। ये बात भी सही है, हाँ ठीक, आपने सही बात बोला, ये बात भी मैं दिखाऊंगा। दीपिका सिंह, मुझे स्केचिंग आती है पर फिर भी फेस का स्केच करने में प्रॉब्लम होता है। अच्छा अच्छा, फेस का स्केच करने में प्रॉब्लम तो सभी को होता है, लेकिन ये तो आपका प्रैक्टिस करना पड़ेगा बहुत ही ज़्यादा। तो आप एक काम कीजिए, आप एक जो फ़ोटो है फ़ोटो देखकर drawing मत बनाइए, आप लाइव देखकर drawing कीजिए। हाँ पहली पहली बार आपको बहुत दिक्कत आएगी कि जो फेस आप लाइव देखेंगे वो सेम टू सेम नहीं आएगा, लेकिन आप धीरे धीरे करके करके हो जाएगा, ठीक है। और फेस drawing करना ना ये बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस की बात है। आप अगर कोई आ, क्या बोलते हैं लैंडस्केप या फिर scenery painting करते हो, विलेज painting, तो उसमें अगर थोड़ा इधर उधर हो जाए तो वो मेकअप किया जा सकता है। लेकिन अगर फेस कोई painting करते हो ना तो वो जब एक्यूरेट नहीं होता ना, तो आप जिस आदमी का फेस बना रहे हो ना तो वो देख के कहेगा ये मेरे से नहीं हुआ, तो आप उस टाइप पे आपको भी बुरा लगता है। तो इसीलिए आप पहले ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा फेस painting करने बहुत ज़्यादा स्केचिंग का मतलब प्रैक्टिस करना पड़ता है। तो शुरू शुरू तो हम आप फ़ोटो देखकर कर सकते हैं, लेकिन जितना अगर आप ज़्यादा सीखना चाहते हो ना तो आपको जो लाइव किसी का फेस देखकर लाइव बनाना पड़ेगा। लेकिन आजकल एक मुश्किल क्या होता है कि लाइव किसी को बैठा के उसको drawing करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इसीलिए आप एक काम कर सकते हैं, आप जो रियल तस्वीर है, रियल फ़ोटो, अक्सर लोग क्या करते हैं जो बिगिनर्स है, किसी का पोर्ट्रेट painting मतलब painting किया हुआ है उसको देखकर वो painting बनाते हैं, ठीक है। तो वो आप मत कीजिए, आप लाइव देखकर painting कीजिए, drawing कीजिए, painting कीजिए। अगर लाइव ना हो सके तो किसी का फ़ोटो लीजिए और फ़ोटो देखकर कीजिए, क्योंकि फ़ोटो में ना रियली दिखता है। तो इसीलिए आपको उसमें आपका जो ब्रेन है ना, ब्रेन आपको लगाने की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप कोई किसी का painting देखकर painting बना रहे हो तो उसमें तो आपका दिमाग बहुत ही कम लगता है, लेकिन आप किसी का रियल फोटो देखकर painting बनाते हो ना तो आप उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगता है। तो इसीलिए बेहतर हो कि लाइव देखकर करें या फिर फ़ोटो देखकर करें, real life photo. Okay sir, love from Orissa, love for West Bengal. Actually यहाँ पर बहुत सारा कमेंट्स आ रहा है तो मैं कंफ्यूज कि कौन सा उठाऊँ कौन सा नहीं उठाऊँ। प्लीज़ गाइस आप लोग बुरा मत मानना, क्योंकि सभी का कमेंट में पिक नहीं कर पा रहा। सर मेरा drawing वीडियो पर व्यू नहीं आता, तो मेरा भी तो नहीं आता, मैं क्या करूँ। आपने मेरा drawing वीडियो पर भी तो अब अच्छा अच्छा खासा व्यूज़ नहीं आता। देखिए यूट्यूब के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, कभी यूट्यूब का व्यूज़ आता है नहीं आता, वो आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं, आपको अच्छे से काम करना पड़ेगा। मुझे भी कभी-कभी बहुत ही डिमोटिवेट होता हूँ, क्योंकि इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, मेरा एक एक painting बनाने में बहुत ही टाइम लगता है, क्योंकि मैं खुद painting बनाता हूँ और फिर उसको एडिट करता हूँ, उसके बाद आ, उसको अपलोड करता हूँ। मतलब पूरा जो एक प्रोसेस है ना, एक painting बनाने से लेकर अपलोडिंग तक, मतलब जब वीडियो पब्लिक करता हूँ उस टाइम तक करीब दो दिन लगता है। मतलब एक painting बनाने में करीब एक से डेढ़ दिन लगता है, उसके बाद एडिट करने में करीब चार से पाँच घंटे लगता है, ठीक है, उसके बाद अपलोडिंग, तो इतना कुछ कंप्लीट करने में मेरे को करीब दो से ढाई दिन लगता है, तब जाके एक painting मैं अपलोड करता हूँ। और उसके बाद जब देखता हूँ कि <laughs> व्यूज़ बहुत ही कम आता है तो बहुत ही डिमोटिवेट होता है। लेकिन मैंने आपसे पहले ही बोला था कि जब मैं कोई painting करता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है, मैं painting के अंदर खो जाता हूँ, डूब जाता हूँ, तो उस उस चीज़ के लिए मैं painting बनाता हूँ, उसके लिए मुझे बहुत अच्छा लगता है, ठीक है।
Mousumi Ghosh, how to paint oil colour. अच्छा, इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो लाऊंगा। हालांकि मैंने मेरा जो दूसरा चैनल है biswanath Paul जी, मेरा जो एक और painting का चैनल है, वहाँ पर मैंने कुछ दिन पहले लता मंगेशकर जी का एक painting लाया था OIL PAINT से, उसको मैंने किया था छोटे से स्केच बुक पर। तो उस painting को मैंने OIL PAINT से किया था। हालांकि उसमें मैंने कैसे प्रोसेस, किस प्रोसेस में देखा था ये मैं दिखाया नहीं, लेकिन वहाँ पर मैं OIL PAINT से पेंट किया था। और OIL PAINT से पेंट करना ना बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि OIL PAINT से ब्लेंडिंग, मतलब आप कोई भी फेस को painting करते हो ना, तो जब कोई एक्रेलिक पेंट से पेंट करता है तो ब्लेंडिंग में बहुत ही मतलब, मुसीबत आती है, क्योंकि अगर एक्रेलिक पेंट एक बार सूख जाए ना तो उसको आप ब्लेंड नहीं कर सकते। लेकिन OIL PAINT में ये बात नहीं है, OIL PAINT में आप बहुत अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर मैं वीडियो लाऊंगा धीरे धीरे, ठीक है, OIL PAINT कैसे करते हैं, क्योंकि OIL PAINT में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसीलिए OIL PAINT के ऊपर वीडियो मैं शूट नहीं करता टाइम के लिए, लेकिन फ्यूचर में मैं OIL PAINT के ऊपर वीडियो लाऊंगा। ओके, मत्ता दुर्गा सर, बिगिनर्स के लिए कौन सी कलर अच्छा होगा? देखिए, बिगिनर्स के लिए सभी कलर अच्छा है, लेकिन हर एक को कोई अलग-अलग कलर अच्छा लगता है। जैसे कि पहले जब मैं शुरू शुरू में painting करता था तब मेरे को OIL PAINT ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि OIL PAINT में ब्लेंडिंग अच्छा होता है, painting का जो फिनिशिंग है अच्छा होता है, तो इसलिए शुरू शुरू में मुझे मेरे को OIL PAINT अच्छा लगता था। लेकिन धीरे धीरे उसके बाद मुझे एक्रेलिक अच्छा लगने लगा, और उसके बाद एक टाइम आया मुझे वाटर कलर का जो पोर्ट्रेट है वो मुझे अच्छा लगने लगा। तो अभी मैं एक्रेलिक पेंट से और ये जो मैं art कलर से पेंट करता हूँ उस कलर से मैं painting करता हूँ, ये मुझे अच्छा लगता है। तो इसीलिए मतलब बिगिनर्स के लिए ये ज़रूरी नहीं कि यही मतलब यही कलर अच्छा लगे, वो कोई भी कर सकते हैं, वाटर भी हो सकता है, एक्रेलिक भी हो सकता है, ऑयल भी हो सकता है। आपको ये देखना है कि आपको शुरू में कौन से कलर से पेंट करने में आपको ज़्यादा आसानी हो रही है या फिर आपका ज़्यादा अच्छा लग रहा है कौन से कलर में पेंट करने के लिए। जो कलर में अच्छा लगता है वही कलर से पेंट करो, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे अगर वो मान लीजिए आपको वाटर कलर से पेंट करना अच्छा लग रहा है अभी, तो आप वाटर कलर से शुरू कर सकते हो। उसके बाद मान लो कि दो तीन महीने बाद आपको वाटर कलर से painting करना अच्छा नहीं लग रहा, अब आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ और नया ट्राई करते हैं, तब आप एक्रेलिक पेंट ट्राई कर सकते हैं या फिर ऑयल ट्राई कर सकते हैं। जब आप ऑयल ट्राई करेंगे तब देखेंगे ये तो बहुत ही डिफ़िकल्ट है, इससे तो मेरा वाटर कलर अच्छा अच्छा था, तब आप देखेंगे कि आपको एक्रेलिक कलर अच्छा लग रहा है या फिर वाटर कलर अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो आपको मतलब ऐसा ही, मतलब कोई पर्टिकुलर नहीं है कि आपको यही पेंट से बिगिनर्स को painting करनी चाहिए, वो आप खुद मतलब एक्सप्लोर कीजिए कि आपको कौन सा कलर अच्छा लगेगा, ठीक है।
सर मैंने अभी तक पाँच हज़ार painting अपलोड किया है पर व्यूज़ कम आता है। इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। ये पाँच हज़ार painting, ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया। मैंने तो मेरे इस चैनल पर करीब ढाई सौ या तीन सौ वीडियो, पता नहीं मुझे इस चैनल पर कितना वीडियोस है। ओके गाइस, करीब अठारह मिनट हो गया लाइव को कंटिन्यू करते हुए, और ठीक है, और ज़्यादा लाइव को मैं कंटिन्यू नहीं करूँगा। ओके चलो गाइस, आज के लिए लाइव मैं यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। आपसे मिलके बहुत ही अच्छा लगा, आप लोगों से मिलके बहुत दिन के बाद लाइव आया हूँ। आपसे मैं ये कोशिश करूँगा कि हर संडे को इस टाइम पे लाइव आने की, ठीक है, क्योंकि लाइव अगर मैं आता हूँ तो आपका जो क्वेश्चन है वो भी आप मुझे बता सकते हैं, और इससे मेरे को भी बहुत सारी चीज़ जानकारी मिलती है और आपको भी मिलती है। तो इसीलिए आज के लिए लाइव बस मैं इतना ही करता हूँ, और चलिए मिलते हैं आपसे अग-, अगली painting में। मैंने आज ही एक painting किया है, वो और painting को मैं दो दिन बाद अपलोड करूँगा, वो painting देखना, वो भी बहुत अच्छे painting आने वाली है, ठीक है। बाकी आप लोग जो मेरे painting देखते हो कमेंट्स में बताइएगा कि painting कैसा लगा और उसमें और क्या क्या चीज़ में painting कर सकता हूँ, और आप भी मुझे नया नया आइडियाज़ देते रहना, ठीक है। और मुझे इंस्टाग्राम पे अगर फॉलो नहीं किया आपने अभी तक तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, और मेरा जो व्लॉग्स चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरा व्लॉग्स भी देखिए, ठीक है। तो चलिए बहुत ज़्यादा हो गया सब कुछ प्रमोट, <laughs> अभी मैं वीडियो को यही ख़त्म करता हूँ, बीस मिनट हो गया है, ठीक है। तो गाइस टाटा बाय बाय, ठीक है, थैंक यू।